हेलो फ्रेंड्स, मेरे चैनल LFD Hindi ट्यूटोरियल में आपका स्वागत है। आज मैं आपके लिए लेकर आई हूँ हिंदी साहित्य के रीतिकाल से संबंधित कुछ महत्वपूर्ण प्रश्न। ये प्रश्न आने वाली फर्स्ट ग्रेड हिंदी की परीक्षा की दृष्टि से तो उपयोगी है ही सही, साथ ही सेकंड ग्रेड परीक्षा और एमपी भर्ती परीक्षा वर्ग 1 और वर्ग 2 की दृष्टि से भी महत्वपूर्ण है। इन प्रश्नों को पढ़ाने से पहले मैं आपसे कहना चाहूंगी कि आपने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिए, ताकि मेरे आने वाले हर नए वीडियो का लाभ सबसे पहले आपको मिल सके। आइए अब हम पढ़ते हैं रीतिकाल से संबंधित कुछ महत्वपूर्ण प्रश्न। पहला प्रश्न है, आचार्य रामचंद्र शुक्ल ने रीतिकाल की समय सीमा क्या मानी है? इसका उत्तर है, आचार्य रामचंद्र शुक्ल ने रीतिकाल की समय सीमा विक्रम संवत 1700 से विक्रम संवत 1900, सन 1643 से सन 1843 ईस्वी मानी है। अगला प्रश्न है, मिश्र बंधुओं ने रीतिकाल का क्या नामकरण किया है? इसका उत्तर है, मिश्र बंधुओं ने रीतिकाल का नामकरण अलंकृत काल किया है। अगला प्रश्न है, रीति काव्य की आत्मा है, यानी रीतिरात्मा काव्यस्य, यह मत प्रवर्तित करने वाले थे। इसका उत्तर है आचार्य वामन। अगला प्रश्न है, रीतिकालीन काव्य में किस विषय की प्रधानता देखने को मिलती है? इसका उत्तर है, रीतिकालीन काव्य में श्रृंगारिक भावना की प्रधानता देखने को मिलती है। रीतिकालीन काव्य श्रृंगारिक प्रधान रहा है, श्रृंगार प्रधान। अगला प्रश्न है, हिंदी साहित्य के उत्तर मध्य काल को क्या नाम दिया गया? इसका उत्तर है, हिंदी साहित्य के उत्तर मध्य काल को रीतिकाल कहा गया और हिंदी साहित्य के उत्तर मध्य काल को रीतिकाल आचार्य रामचंद्र शुक्ल ने कहा है। अगला प्रश्न है, कवि कुल कल्पतरु इस ग्रंथ के रचयिता कौन है? इसका उत्तर है, कवि कुल कल्पतरु इस ग्रंथ के रचयिता आचार्य चिंतामणि है। अगला प्रश्न है, अभिधा शब्द शक्ति को सर्वश्रेष्ठ मानने वाले आचार्य कवि कौन थे? इसका उत्तर है, अभिधा शब्द शक्ति को सर्वश्रेष्ठ मानने वाले आचार्य कवि कवि देव थे। अगला प्रश्न है, आचार्य रामचंद्र शुक्ल ने रीतिकाल का प्रवर्तक कवि किसे माना है?
इसका उत्तर है, चिंतामणि को आचार्य रामचंद्र शुक्ल ने रीतिकाल का प्रवर्तक कवि माना है। अगला प्रश्न है, यमक सतसई के रचनाकार कौन है? इसका उत्तर है, यमक सतसई के रचनाकार कवि वृंद है। अगला प्रश्न है, रस सारांश, काव्य निर्णय, श्रृंगार निर्णय, विष्णु प्राण भाषा, शतरंज शतिका, ये रचनाएं किस कवि की मानी जाती हैं? इसका उत्तर है, ये सभी रचनाएं कवि भिखारी दास की मानी जाती हैं। अगला प्रश्न है, आचार्य विश्वनाथ प्रसाद मिश्र ने रीतिकाल को क्या नाम दिया है? इसका उत्तर है, आचार्य विश्वनाथ प्रसाद मिश्र ने रीतिकाल को श्रृंगार काल नाम दिया है। अगला प्रश्न है, मतिराम के अलंकार विषयक ग्रंथ का क्या नाम है जो कि अलंकारों से संबंधित है? इसका उत्तर है, ललित ललाम मतिराम का अलंकार विषयक ग्रंथ है। अगला प्रश्न है, रीतिकाल के किस कवि को योद्धा, संत और कवि कहा गया है? इसका उत्तर है, गुरु गोविंद सिंह को योद्धा, संत और कवि कहा गया है। अगला प्रश्न है, रीतिकाल की प्रतिनिधि रचना कौन सी है? इसका उत्तर है, रीतिकाल की प्रतिनिधि रचना बिहारी सतसई है। अगला प्रश्न है, रीतिकाल में आचार्य कवि किन्हें कहा गया? इसका उत्तर है, जिन कवियों ने लक्षण ग्रंथों की रचना की उन्हें रीतिकाल में आचार्य कवि कहा गया। अगला प्रश्न है, बिहारी रीतिकाल के किस कोटि के कवि हैं? रीतिकाल की तीन कोटियां हैं, एक है रीति सिद्ध, दूसरी है रीतिबद्ध और तीसरी है रीतिमुक्त। इनमें से बिहारी रीति सिद्ध कोटि के कवि माने जाते हैं। अगला प्रश्न है, केशव दास को भाषा का मिल्टन कहना चाहिए, यह कथन किसने कहा? इसका उत्तर है, यह कथन केशव दास के संबंध में मिश्र बंधु ने कहा। अगला प्रश्न है, इनके दोहे क्या है? रस की छोटी छोटी पिचकारियां हैं। बिहारी के संबंध में यह कथन किसने कहा? इसका उत्तर है, बिहारी के संबंध में यह कथन आचार्य रामचंद्र शुक्ल ने कहा। अगला प्रश्न है, सुजान चरित्र के रचयिता कौन है? इसका उत्तर है, सुजान चरित्र के रचयिता कवि सूदन है। अगला प्रश्न है, कवित्त रत्नाकर किसकी रचना है? इसका उत्तर है, कवित्त रत्नाकर कवि सेनापति की रचना है। अगला प्रश्न है, रस पीयूष निधि के रचनाकार कौन है? इसका उत्तर है, सोमनाथ रस पीयूष निधि के रचनाकार माने जाते हैं। अगला प्रश्न है, रीतिकाल में काव्य रचना का मुख्य प्रयोजन क्या था?
इसका उत्तर है, रीतिकाल में काव्य को कला के रूप में प्रतिष्ठित करना ही काव्य रचना का मुख्य उद्देश्य रहा, मुख्य प्रयोजन रहा। अगला प्रश्न है, केशव दास के किस ग्रंथ में ज्ञान वैराग्य का वर्णन हुआ है? इसका उत्तर है, केशव दास के विज्ञान गीता में ज्ञान वैराग्य का वर्णन हुआ। अगला प्रश्न है, केशव दास की किस रचना को छंदों का अजायब घर कहा गया है? इसका उत्तर है, केशव दास की रामचंद्रिका को छंदों का अजायब घर कहा गया है। अगला प्रश्न है, कवि बिहारी किस राजा के दरबारी कवि रहे? इसका उत्तर है, कवि बिहारी जयपुर के राजा जयसिंह के दरबारी कवि रहे। अगला प्रश्न है, बिहारी रत्नाकर किस कवि की रचना है? इसका उत्तर है, बिहारी रत्नाकर जगन्नाथ दास रत्नाकर की रचना है। अगला प्रश्न है, रीतिकाल को कलाकाल नाम किसने दिया? इसका उत्तर है, रीतिकाल को कलाकाल नाम रमाशंकर शुक्ल रसाल ने दिया। अगला प्रश्न है, किस रीतिकालीन कवि का जन्म स्थान ग्वालियर माना जाता है? इसका उत्तर है, कवि बिहारी का जन्म स्थान ग्वालियर मध्य प्रदेश माना जाता है। अगला प्रश्न है, केशव को कठिन काव्य का प्रेत क्यों कहा गया है? आचार्य केशव को कठिन काव्य का प्रेत कहा जाता है। इसका कारण है उनकी रचनाओं में पांडित्य और चमत्कार प्रदर्शन की प्रवृत्ति है। अगला प्रश्न है, जसवंत सिंह रीतिकाल की किस धारा के कवि रहे हैं? अभी मैंने आपको रीतिकाल की तीन धाराओं के विषय में बताया। बिहारी तो रीति सिद्ध कवि रहे हैं और जसवंत सिंह रीतिबद्ध कवि रहे हैं। अगला प्रश्न है, अंग दर्पण किसकी रचना है? अंग दर्पण रसलीन की रचना है। इनका पूरा नाम है सैयद गुलाम अली रसलीन। अगला प्रश्न है, भूषण की किस रचना से वे आचार्य कवि के रूप में प्रसिद्ध हुए? इसका उत्तर है, भूषण शिवराज भूषण के कारण आचार्य कवि के रूप में प्रसिद्ध हुए। मैं सभी व्यूअर्स से ये कहना चाहूंगी कि रीतिकाल से संबंधित महत्वपूर्ण प्रश्नों का वीडियो मैं पहले भी बना चुकी हूँ। आप स्क्रीन पर चल रहे आई के बटन को क्लिक करके मेरे उस वीडियो को देख सकते हैं। अगला प्रश्न है, हिंदी साहित्य में स्वयं कवि तथा अन्य कवियों के आश्रयदाता के रूप में कौन से कवि प्रसिद्ध रहे हैं? इसका उत्तर है महाराजा जसवंत सिंह। अगला प्रश्न है, रीतिकाल में वीर काव्य के रचयिता कवि कौन से माने जाते हैं? इसका उत्तर है, रीतिकाल में वीर काव्य के रचयिता कवि कवि भूषण माने जाते हैं।
अगला प्रश्न है, चंडी चरित्र किस रीतिकालीन कवि की रचना है? इसका उत्तर है चंडी चरित्र गुरु गोविंद सिंह की रचना है। अगला प्रश्न है, अति सूधो सने को मार्ग है, जहां नेकु सयानापन बांक नहीं, यह पंक्ति किस कवि की है? इसका उत्तर है, यह पंक्ति रीति मुक्त धारा के कवि घनानंद की है। इन्हें प्रेम की पीर के गायक कवि भी कहा जाता है। अगला प्रश्न है, रीतिकाल के कवियों ने नारी का कौन सा रूप चित्रित किया है? इसका उत्तर है, रीतिकाल के कवियों ने नारी का कामनी रूप चित्रित किया है। अगला प्रश्न है, सुजान सागर किसकी रचना है? इसका उत्तर है, सुजान सागर कवि घनानंद की रचना है। अगला प्रश्न है, रीति संप्रदाय का प्रवर्तन किसने किया? इसका उत्तर है, रीति संप्रदाय का प्रवर्तन आचार्य वामन ने किया। अगला प्रश्न है, किस रीतिकालीन कवि की संवाद योजना को सर्वश्रेष्ठ माना गया है? इसका उत्तर है, आचार्य केशव। आचार्य केशव की संवाद योजना को सर्वश्रेष्ठ माना गया है। अगला प्रश्न है, केशव दास का जन्म स्थान है। इसका उत्तर है, केशव दास का जन्म स्थान मध्य प्रदेश के ओरछा को माना जाता है। अगला प्रश्न है, रीति काव्य के संदर्भ में रीति शब्द का क्या अर्थ है? इसका उत्तर है, रीति शब्द का अर्थ काव्य की विशिष्ट रचना पद्धति से है। अगला प्रश्न है, हित तरंगिनी के रचनाकार कौन है? इसका उत्तर है, हित तरंगिनी के रचनाकार कवि कृपाराम है। अगला प्रश्न है, श्रृंगार लतिका सौरभ के रचनाकार कौन है? इसका उत्तर है, श्रृंगार लतिका सौरभ के रचनाकार कवि द्विजदेव हैं। अगला प्रश्न है, कृपा कांड किसकी रचना है? इसका उत्तर है, कृपा कांड कवि घनानंद की रचना है। मैं सभी व्यूअर्स से ये कहना चाहूंगी कि यदि आप रीतिकाल से संबंधित विस्तृत जानकारी प्राप्त करना चाहते हैं तो इसका मैंने एक अलग से वीडियो तैयार किया है। स्क्रीन पर चल रहे आई के बटन को क्लिक करके आप मेरे उस वीडियो को देख सकते हैं। अगला प्रश्न है, बूंदी के महाराव भीम सिंह के आश्रय में रहने वाले कवि कौन थे? इसका उत्तर है कवि मतीराम। महाराव भीम सिंह के आश्रय में रहने वाले कवि थे।
अगला प्रश्न है, रीतिमुक्त काव्यधारा के कवियों के नाम हैं। रीतिमुक्त काव्यधारा के कवियों के नाम इस प्रकार से हैं, घनानंद, आलम, बोधा, ठाकुर। ये सभी कवि रीतिमुक्त काव्यधारा के कवि रहे हैं। अगला प्रश्न है, रीतिकालीन काव्य की प्रमुख प्रवृत्तियां कौन सी रही हैं? प्रमुख प्रवृत्तियां यानी रीतिकालीन काव्य की प्रमुख विशेषताएं कौन सी रही हैं? श्रृंगारिकता, अलंकारिकता, पांडित्य प्रदर्शन और भोग विलास की प्रवृत्ति, ये सभी प्रवृत्तियां रीतिकालीन काव्य की प्रमुख प्रवृत्तियां मानी जाती हैं। अगला प्रश्न है, घनानंद किसके दरबारी कवि थे? इसका उत्तर है घनानंद दिल्ली के बादशाह मोहम्मद शाह रंगीले के दरबारी कवि थे। अगला प्रश्न और अंतिम प्रश्न है, वृत्त तरंगिणी ग्रंथ के रचनाकार कौन है? इसका उत्तर है वृत्त तरंगिणी ग्रंथ के रचनाकार जसवंत सिंह हैं। फ्रेंड्स, आज के प्रश्नों का संकलन आपको कैसा लगा? आज का मेरा ये वीडियो यदि आपको अच्छा लगा हो तो प्लीज़ इसे लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिए। धन्यवाद।